असलामलेकुम वीवर्स कैसे हैं आप आप अला ताला हुश्च रखे बाद रखे स्लामत रहे हैं आज मैं चिली चिकन बनाने की रैस्पी आपसे शेयर करूंगी बहुत ही असान है और जट बड़ बनने वाली है तो आए बनाते हैं चिकन चिली जी वीवर्स यह आदा किलो ब पसांदव एक टमाटर चिली सॉस टमाटो कैचप सिर्का सोया सॉस काली मिर्च और कुटीवी मिर्च और सबस मिर्च और एक अंडा यह सब चीजें जाएंगे आए बनाना शुरू करते हैं जी वीवर्स यह चिकन को न हम पहले चीजें लगाएंगे सोया सॉस आदी प्याल टमाटो कैचप दो चमाच चिली सॉस दो चमाच नमप और मिर्च हस्पे जाएका अमेज में यह कौन फ्लोर एक भर कर मैदा दो चमाच भर कर अब इसमें जाएगी कुटी मिर्च पादी चमाच काली मिर्च थोड़ी सी जाएका के लिए चुताई चमाच चीक है जी और नमक चक्कर डालेंगे कि het उपएंफ़ घंता जायगा को चेक है जी और यहांना इसमें थोड़ा सान नमक डालोंगी हर्फे जयका जेएगा जी इसको कर 104 इसकी स्वास की थे summ अब इसकी सास तियार करेंगे ठीक है ज़ी यह चार चमच यह टेबल सुन मैंने सोया सास ली है और इसमें आदी प्रफ बैली केचप चली हो इस्च चिली सास चली गी ठीक है जी और दो है और इसमें जाएगा कॉण फ्रोर कि इस बढ Geo इस mec बढ़त कर एक ठाश थी कोम त्यूंश ठीक है जी जी वीवेश यह देखें ये एक एक पीस उठाकर अब हम फ्राई करेंगे ठीक है जी यह जुद्ध गाए उ वीवेश यह देखें यह अच्छे खासे गूल्ड़न ब्राउन हो गया इसे निकालने है जी वीवर यह देखें यह गुल्डन ब्राउन मैंने कर ली है थोड़ा सा मैंने कुकिंग ओयल ले लिए ठीक है जी हस्पे जरूरत अब इसमें हम प्यास और शिम्ला मिर्चे डालेंगे यह प्यास डाल दिया मैंने आंच को तेज करेंगे ठीक है जी शिम्ला मिर्चे संधिता ने नमगाई में पत्री पत्री कादम दी ठीक हगी आप जाएगा टोपशकी को कामाटर यागी नी थी केप मिनटक statशक Гос इसको मिस्ट करेंगे, जी वीवर ये देखें, ये एक से दो मिनट मैंने बना लिया, अब इसमें ये सारा चिकन जाएगा, ठीक है जी, सबजियों को क्रंची रहना चाहिए, ठीक है जी, क्रिस्पी रहना चाहिए, ज्यादा पकाना नहीं है हमें, तो इसमें थोड़ी चिली ज्यादा लगेगी, क्योंकि ये चिली चिकन है, तो इसका जैका भी रहता होना चाहिए, तो फिर भी आप अतने हस्ते जैका बनाएगा, ये देखें वीवर्स, ये ग्रेवी आदी से भी खुश्क होगी, ये ज्यादा, ठीक है, आदी चमच अभी तिल की जाएगी, और इसे स्प्रिंकल कर दें ऊपर तीर, तो क्योंकि बीच में मैंने एक चमच डाला भर कर, तो ये हमारी चिकन चिली त्यार है, अमेड़ा आपको मेरी ये रेस्पी पसांद आई होगी, मिलेंगे फिर एक नई रेस्पी के साथ, इजाज़ा दीजिए, अल्ला हाफिस.